Father day special. उन्नीस सौ सैंतालीस भारत दो भागों में विभाजित हुआ और pakistan बना। इसमें अंग्रेजों ने बहुत बुरी भूमिका निभाई है और कहा है कि जो pakistan जाना चाहता है वह pakistan जा सकता है और जो भारत में रहना चाहता है वह भारत में रह सकता है। लेकिन उन्होंने यह भी कहा कि यदि आप स्वतंत्र रहना चाहते हैं तो आप ऐसा कर सकते हैं। और यह Kashmir मुद्दे को जन्म देता है। pakistan ने Kashmir पर आक्रमण किया और उस पर कब्जा करने की कोशिश की, इसलिए Kashmir के शासक हरि सिंह ने भारत से मदद मांगी। इसलिए उन्होंने 26 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को सरदार पटेल के प्रभाव के तहत Kashmir को भारत में विलय करने की संधि पर हस्ताक्षर किए। उस समय भारतीय सेना के मुख्य कमांडर ब्रिगेडियर उस्मानी थे। जिन्ना ने उस्मानी को पाकिस्तानी सेना में शामिल होने के लिए कहा, लेकिन उसने इनकार कर दिया और कहा कि मैंने भारत की रक्षा करने की शपथ ली है। सरदार पटेल, जो एक बुद्धिमान व्यक्ति को मापना जानते हैं, ने उस्मानी को Kashmir वापस लेने के लिए मुख्य कमांडर चुना है। ब्रिगेडियर उस्मानी की टुकड़ी ने 900 से अधिक पाकिस्तानी सेना के जवानों को मार डाला है और एक महत्वपूर्ण पॉइंट नवशेरा को 12 घंटे के भीतर कब्जा कर लिया गया था। इसलिए उस्मानी को नवशेरा का शेर कहा जाता था। असा युद्ध के दौरान एक तोप का गोला उनके ऊपर गिरा और उस्मानी की मृत्यु हो गई। इस युद्ध में कई अन्य भारतीय सेना के जवान भी मारे गए थे। नेहरू 1948 को यूएनओ गए। आप कह सकते हैं कि यह नेहरू की गलती है या यूएनओ का पाखंड है कि एक स्पष्ट मामला अभी भी अनसुलझा है। यूएनओ ने कहा कि Kashmir में जनमत संग्रह कराना चाहिए। जनमत संग्रह का मतलब Kashmir में वोटिंग है कि Kashmir कहाँ रहना चाहता है। तो नेहरू ने यूएनओ से कहा कि सिर्फ Kashmir में ही क्यों, भारत और pakistan के सभी राज्यों में यह जनमत संग्रह करें। मैं कहना चाहता हूं कि pakistan जैसा देश बनाने का कोई लक्ष्य नहीं है। आज सोते हुए सोचो कि ये लोग pakistan क्यों बनाना चाहते थे। और अगर आप बेहतर इस्लामिक देश के लिए कहते हैं तो मैं कहूंगा कि भारत के मुसलमान तथाकथित इस्लामिक देश से बेहतर जीवन जी रहे हैं।
दोस्तों, मैं आपको कहना चाहता हूं कि कृपया करके सब्सक्राइब करें। कुछ लोग कहते हैं कि जिन्ना को प्रधानमंत्री की कुर्सी चाहिए थी, तो मैं आपको बता दूं कि जिन्ना ने 1940 में pakistan की मांग की थी और प्रधानमंत्री की अवधारणा 1951 में शुरू हुई थी। Kashmir में कुछ खराब कानून था, जैसी कि Kashmir में भारत का पूरा संविधान लागू नहीं होगा, राष्ट्रपति कानून नहीं लगेगा, बाहरी व्यक्ति यहां स्थायी रूप से नहीं रह सकता है। अगर पाकिस्तानी लड़की Kashmir में शादी करती है तो उसे कश्मीरी नागरिक कहा जाएगा, लेकिन अगर भारतीय लड़की Kashmir में शादी करती है तो उसे कश्मीरी नहीं कहा जाएगा। अब इस तरह का कानून, और अगर आप इस कानून को बदलना चाहते हैं तो आपके पास Jammu Kashmir की विधानसभा की अनुमति होनी चाहिए। और पीडीपी नेता ने कहा था कि अगर आप 370 को हटाते हैं, जो इस प्रकार का कानून बनाने की अनुमति देता है, जैसा कि हमने पहले चर्चा की थी, तो आपको मेरी लाश पर चलना होगा। अब हुआ यह कि Kashmir की दो स्थानीय पार्टियों में दोनों को बहुमत नहीं मिला और भाजपा को भी बहुमत नहीं मिला, इसलिए पीडीपी और बीजेपी ने मिलकर एक सरकार बनाई, लेकिन यह लंबे समय तक नहीं चली। अब हमारे पुरखों ने एक कानून बनाया है कि अगर राज्य सरकार नहीं है तो ऐसी स्थिति में प्रेसिडेंट कानून बनाया बदल सकता है। तो अमित शाह ने लोकसभा और राज्यसभा में बिल पारित किया और 370।
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।